आजादी का अम्रित महोटसम इस शांदार संघर्ष की जलक। स्वामे विवेका नन ने उन्हें निवेदिता नाम दिया था। 1895 में लंदन में स्वामी विवेका नन से मुलाकात ने उनकी सोच और जिंदगी बदल दी। विवेका नन से प्रभावित होकर वे 1898 में कलकत्ता पहुँची और न सिर्फ यहीं की होकर रह गईं बलकि भारतियता की प्रतिमूर्ती बन गईं। 25 मार्च 1898 को जब उन्होंने ब्रह्मचर का वरत लिया तो विवेका नन ने उन्हें निवेदिता नाम दिया जिसका अर्थ होता है प्रभू के लिए समर्पित। माई से अक्टूबर 1898 के दौरान सिस्टर निवेदिता ने स्वामी विवेका नन के साथ अलमोडा और कश्मीर की यात्रा की। कश्मीर में जब उन्होंने ब्रेटिश सरकार के कार गुजारियां देखी तो इस नतीजे पर पहुंची कि विदेशी शासन के खात्मे के बिना भारत की मुक्ति नहीं है। दरसल अंग्रेज सरकार ने मठ और संस्क्रित कॉलेज के लिए विवेका नन को जमीन सौपनी की अनुमती कश्मीर के महराजा को नहीं दी। मार्च 1899 में जब कलकत्ता में प्लेग फैला तो सिस्टर निवेदिता ने नौ जवानों का समो बनाया और रहत कारियों में जुट गई। जून 1899 के मध्ध में निवेदिता इंगलेंड पहुँची। बाद में वे अपने स्कूल के लिए फंड जुटाने के लिए लेक्चर टूर पर अमरीका गई। इस दौरान बोस्टन में उनकी मुलाकात बिपिन चंद्रपाल से हुई। इंगलेंड में सिस्टर निवेदिता के खिलाफ जम कर दुश प्रचार हुआ लेकिन इसने उन्हें और ज्यादा क्रांतिकारी बना दिया। इससे अग्याद निवेदिता ने सकूल के लिए सरकारी सहता लेने से मना कर दिया था। उन्होंने सकूल में दैनिक समाचार पत्रों में वंदे मातरम ऐसे समय शुरू कराया, जब सारुजनिक रूप से देश भक्ती के गीत गाना अपरात था। उन्होंने स्कूल में स्वदेशी और चर्खे की शुरुआत भी कराई। सिस्टर निवेदिता ने भारत के बाहर क्रांतिकारी पत्रिकाओं के प्रकाशन की व्यवस्था की और उनके भारत में वितरण का इंतजाम भी किया। उन्होंने विदेशों में भारतिये क्रांतिकारीों को संगठित भी किया। जब सिस्टर निवेदिता 1909 में भारत लोटी तो उनके ज्यादातर सहयोगी जेल में थे। 11 अक्तूबर 1911 को 43 वर्ष की उम्र में दार्जिलिंग में सिस्टर निवेदिता का निधन हो गया। दार्जिलिंग के विक्टोरिया फॉल्स में उनके समारक पर ये शब्द उतकीर्ण है। यहां सिस्टर निवेदिता विराजमान है जिनोंने भारत के लिए अपना सर्वस्व अर्पित कर दिया। आजादी का सफर आकाशवणी के साथ कि इस कड़ी में आज बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई कड़ी के साथ। कर दो